नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 21 अक्टूबर, दिन शनिवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Navratri का सातवां दिन Maa Kalratri को समर्पित। बिहारी बर्थडे स्पेशल में आज हम बात करेंगे Shri Krishna Singh के बारे में। अब घर के पते का क्यूआर कोड बनाएगी सरकार। 108 प्रकार के कृषि यंत्रों पर सरकार दे रही सब्सिडी, ऐसे करे आवेदन। शिक्षक भर्ती परीक्षा के रिजल्ट में हुई गलतियों को लेकर अभ्यर्थियों में नाराजगी। अब चलिए बढ़ते हैं बिहार के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। IOCL में apprentice और trade apprentice के पदों पर निकली भर्ती। इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड में तकनीशियन apprentice, trade apprentice के 1720 पदों के लिए भर्ती निकाली गई है। ऐसे में वे लोग जो इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं वह IOCL की आधिकारिक वेबसाइट www.iocl.com पर जाकर ऑनलाइन तरीके से अपना आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि आवेदन करने की शुरुआत आज यानी कि 21 अक्टूबर से सुबह 10 बजे से हो रही है। वहीं आवेदन करने की अंतिम तारीख 20 नवंबर 2023 तक निर्धारित की गई है। इसके लिए अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो अभ्यर्थियों को 10वीं 12वीं पास होने के साथ संबंधित ट्रेड में आईटीआई होना चाहिए। अधिक जानकारी के लिए अभ्यर्थी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर चेक कर सकते हैं। Navratri का सातवां दिन Maa Kalratri को समर्पित। आज यानी कि 21 अक्टूबर को Shardiya Navratri का सातवां दिन है। ऐसे में आज के दिन Maha Saptami पड़ती है। इस दिन मां दुर्गा की सातवीं शक्ति Maa Kalratri की पूजा की जाती है। बता दें कि Maa Kalratri को दुष्टों को विनाश करने के लिए जाना जाता है, इसलिए इनका नाम कालरात्रि है। वहीं इसके अलावा Maa Kalratri को शुभंकरी भी कहा जाता है, क्योंकि ये अपने भक्तों को सदैव शुभ फल प्रदान करती हैं। मालूम हो कि Maa Kalratri के तीन नेत्रों वाले देवी हैं और ऐसी मान्यता है कि इनकी पूजा से भय और रोग को नाश होता है। खुले केश और काला रंग का शरीर धारण किए देवी कालरात्रि काफी भयावह नजर आती हैं। ज्योतिष के अनुसार Maa Kalratri की पूजा करने पर व्यक्ति की कुंडली में स्थित शनि संबंधी दोष और उससे होने वाले कष्टों से मुक्ति मिल जाती है। बिहारी बर्थडे स्पेशल में आज हम बात करेंगे Shri Krishna Singh के बारे में। Shri Krishna Singh का जन्म आज ही के दिन अठारह सौ सतासी में हुआ था। ये भारत के अखंड बिहार राज्य के प्रथम मुख्यमंत्री थे। उनके सहयोगी डॉक्टर अनुग्रह नारायण सिंह उनके मंत्रिमंडल में उप मुख्यमंत्री व वित्त मंत्री के रूप में आजीवन साथ रहे। उनके मात्र 10 वर्षों के शासनकाल में बिहार में उद्योग, कृषि, शिक्षा, सिंचाई, स्वास्थ्य, कला व सामाजिक क्षेत्र में कई उल्लेखनीय कार्य हुए। उनमें आजाद भारत की पहली रिफाइनरी बरौनी ऑयल रिफाइनरी, आजाद भारत का पहला खाद कारखाना सिंदरी व बरौनी रासायनिक खाद कारखाना, एशिया का सबसे बड़ा इंजीनियरिंग कारखाना भारी उद्योग निगम हटिया, देश का सबसे बड़ा steel plant SAIL Bokaro, Barauni dairy, Asia का सबसे बड़ा रेलवे यार्ड गरहरा, आजादी के बाद गंगोत्री से गंगा सागर के बीच प्रथम रेल सह सड़क पुल राजेंद्र पुल, कोसी प्रोजेक्ट पूसा व सबौर का एग्रीकल्चर कॉलेज, बिहार, भागलपुर, रांची विश्वविद्यालय इत्यादि जैसे अनगिनत उदाहरण हैं। उनके शासनकाल में संसद के द्वारा नियुक्त फोर्ड फाउंडेशन के प्रसिद्ध अर्थशास्त्री सी एपल्लवी ने अपनी रिपोर्ट में बिहार को देश का सबसे बेहतर शासित राज्य माना था और बिहार को देश की दूसरी सबसे बेहतर अर्थव्यवस्था बताया था। अविभाजित बिहार के विकास में उनके अतुलनीय, अद्वितीय व अविश्वसनीय योगदान के लिए बिहार केसरी श्री बाबू को आधुनिक बिहार के निर्माता के रूप में जाना जाता है। अधिकांश लोगों ने सम्मान और श्रद्धा के लिए बिहार केसरी और श्री बाबू के नाम से संबोधित करते हैं। अब घर के पते का क्यूआर कोड बनाएगी सरकार। केंद्र सरकार और डाक विभाग की ओर से एक अच्छी पहल की शुरुआत की गई है, जिसके तहत दोनों के द्वारा साझा प्रयास कर डिजिटल एड्रेस कोड बनाया जाएगा। बता दें कि इसकी शुरुआत पायलट प्रोजेक्ट के तहत सबसे पहले बिहार के munger जिले के जमालपुर में किया जा चुका है। मालूम हो कि इसके संचालन में इसरो के द्वारा भी सहयोग दिया जाएगा। सिस्टम से लोगों के घरों का पता डिजिटल हो जाएगा, जिससे आने वाले दिनों में ऑनलाइन डिलीवरी समेत कई तरह की सुविधाएं लोगों को मिलेंगी। बता दें कि बहुत जल्द ही अब सरकार की ओर से पूरे देश को यूनिक कोड दिया जाएगा, जिसे टाइप करने या क्यूआर कोड की तरह स्कैन करने पर घर का सटीक पता चल जाएगा। इस कोड में डिजिटल नक्शा भी देखा जा सकेगा। इस प्रोजेक्ट के तहत अगर एक इमारत में 50 फ्लैट होंगे तो हर फ्लैट का अलग अलग कोड होगा। राष्ट्रपति को गार्ड ऑफ ऑनर देकर किया गया सम्मानित। बीते दिन राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू गया पहुंची, जहां उनका स्वागत अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर गार्ड ऑफ ऑनर देकर किया गया। बता दें कि इस दौरान राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के द्वारा महाबोधि मंदिर में करीब आधे घंटे तक पूजा अर्चना की गई और फिर दक्षिण बिहार केंद्रीय विश्वविद्यालय के दीक्षांत समारोह में शामिल होकर उनके द्वारा स्नातक और स्नातकोत्तर स्तर पर एक हजार एक सौ बयालीस उत्तीर्ण छात्राओं को स्वर्ण पदक और डिग्री दिया गया। वहीं टॉपर्स को राष्ट्रपति के द्वारा डिग्री के साथ साथ मेडल भी दिए गए। अपने तीन दिवसीय बिहार दौरे में राष्ट्रपति ने मोतिहारी में महात्मा गांधी केंद्रीय विश्वविद्यालय और पटना एम्स के दीक्षांत समारोह में भाग लिया तथा पटना साहिब गुरुद्वारा में मत्था भी टेका। वहीं गया में राष्ट्रपति का केंद्रीय विश्वविद्यालय के दीक्षांत समारोह में शामिल होने के बाद उनका बिहार दौरा समाप्त हुआ और वह दिल्ली के लिए रवाना हुई। माध्यमिक शिक्षकों की डायरेक्टरी अब इस दिन तक करे अपडेट। बिहार बोर्ड की ओर से एक बार फिर से माध्यमिक स्तर के विद्यालयों के शिक्षकों की डायरेक्टरी अपडेट करने की तिथि को विस्तारित कर दिया गया है। बता दें कि अब माध्यमिक स्तर के विद्यालयों के शिक्षकों की डायरेक्टरी 6 नवंबर 2023 तक अपडेट की जा सकती है। मालूम हो कि पहले डायरेक्टरी अपडेट करने की अंतिम तिथि 20 अक्टूबर 2023 तक निर्धारित की गई थी, लेकिन बिहार बोर्ड की समीक्षा में यह पाया गया कि बहुत से विद्यालयों के द्वारा अब तक शिक्षकों की सूची ऑनलाइन अपडेट नहीं की गई है, जिसके बाद बोर्ड की ओर से यह निर्णय लिया गया। ऐसे में अब जिन विद्यालयों के द्वारा शिक्षकों की डायरेक्टरी 6 नवंबर तक अपडेट नहीं की जाती है तो उनके ऊपर कठोर कार्रवाई करने के लिए बोर्ड के द्वारा शिक्षा विभाग को अनुशंसा किया जाएगा। 108 प्रकार के कृषि यंत्रों पर सरकार दे रही सब्सिडी, ऐसे करे आवेदन। बिहार सरकार की ओर से 108 प्रकार के कृषि यंत्रों की खरीद पर अनुदान दिए जा रहे हैं, जिसमें जुताई, बुआई, निराई, गुड़ाई, सिंचाई, कटाई, दौनी आदि समेत उद्यान से संबंधित कृषि यंत्र शामिल है। वहीं इसके अलावा फसल अवशेष प्रबंधन के तेईस यंत्र, जिनमें happy seeder, super seeder, straw baler, straw reaper, reaper combiner आदि पर विशेष अनुदान का प्रावधान है। ऐसे में वे किसान जो उसका लाभ लेना चाहते हैं वह विभाग की वेबसाइट पर जाकर अपना आवेदन कर सकते हैं, जिसके बाद आवेदनों में से ऑनलाइन लॉटरी के द्वारा चयन कर स्वीकृति प्रदान की जाएगी। स्वीकृति पत्र की वैधता मात्र पंद्रह दिनों के लिए होगी। बीस हजार से अधिक अनुदान वाले यंत्रों के लिए एलपीसी या ताजा मालगुजारी रसीद के साथ ही किसान योजना का लाभ प्राप्त कर सकेंगे। लघु एवं सीमांत किसानों को एक हजार रुपए मूल्य के छोटे-छोटे कृषि यंत्रों के किट पर अधिकतम आठ सौ रुपए तक अनुदान दिया जाएगा। बिहार में पंचायत उपचुनाव की तैयारियां शुरू। बिहार में पंचायत उपचुनाव की तैयारियों में राज्य निर्वाचन आयोग जुट गया है। बता दें कि इसको लेकर आयोग के सचिव मुकेश सिन्हा के द्वारा राज्य के सभी जिलों के निर्वाचन अधिकारियों को पत्र लिख त्रिस्तरीय पंचायत के रिक्त हो चुके सभी पदों का ब्यौरा मांगा गया है और इसके लिए अंतिम तारीख अट्ठाईस अक्टूबर दो हज़ार तेईस तक निर्धारित की गई है। ऐसे में अब यह माना जा रहा है कि पदों की रिक्ति और मतदाता सूची के दिसंबर तक तैयार होने के बाद जनवरी तक पंचायत उपचुनाव करा लिए जाएंगे। वहीं जानकारी में चुनाव आयोग की ओर से अंतिम मतदाता सूची के प्रकाशन के बाद लोकसभा चुनाव में प्रदेश की मशीनरी जुट जाएगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि वर्तमान में पंचायत में करीब पंद्रह सौ पद रिक्त हैं। वहीं इसके अलावा आयोग की ओर से यह भी स्पष्ट किया गया है कि राज्य में कुछ पद ऐसे भी हैं जहां पर किसी प्रत्याशी द्वारा नामांकन पत्र दाखिल नहीं किया गया था। ऐसे में अब ऐसे पदों को लेकर मतदाता सूची तैयार नहीं की जाएगी। शिक्षक बहाली परीक्षा का रिजल्ट जारी होने के बाद आयोग ने कैंडिडेट के कड़े सवालों का दिया जवाब। बिहार लोक सेवा आयोग के द्वारा बिहार शिक्षक बहाली परीक्षा का परिणाम घोषित कर दिया गया है, जिसके बाद अब अभ्यर्थियों के द्वारा आयोग से कई कड़े सवाल पूछे गए हैं, जिनमें मेरे नंबर क्वालिफाइंग कट ऑफ से अधिक होने और अभी भी कुछ रिक्तियां होने के बावजूद मैं सफल क्यों नहीं हुआ हूं, कुछ सफल अभ्यर्थियों से मेरी संख्या अधिक होने के बावजूद मैं सफल क्यों नहीं हुआ हूं, इसके साथ ही कुछ बीएड अभ्यर्थियों को पीआरटी में सफल क्यों घोषित किया गया है, साथ ही सीटीईटी के असफल उम्मीदवार को पीआरटी में क्यों सफल घोषित किया गया, उसके बाद मुझे मेरी पसंद का जिला क्यों नहीं मिला जैसे सवाल शामिल है। ऐसे में अब आयोग की ओर से इन सभी सवालों का जवाब देते हुए कहा गया कि इस परीक्षा के शामिल हुए दस हजार से अधिक को कैंडिडेट को दस्तावेज सत्यापन में अयोग्य घोषित किया गया है। उसके साथ ही करीब अड़तालीस सौ लोग भाषा के पेपर में असफल हुए हैं, इस कारण उनका रिजल्ट जारी नहीं किया गया। इसके अलावा जिन कैंडिडेट ने इस परीक्षा में आवेदन करते समय आरक्षण का दावा नहीं किया गया है या दावा करने के बाद अपेक्षित प्रमाण पत्र जमा नहीं किया गया है तो आरक्षण का लाभ नहीं दिया जाएगा। कुछ रिक्तियां दिव्यांग उम्मीदवारों के लिए सुरक्षित रखने के फैसले किए गए हैं। वहीं सीटीईटी में शामिल होने वाले उम्मीदवार जो सीटीईटी में असफल हो गए हैं उन्हें पीआरटी डीवी के दौरान बाहर कर दिया जाएगा। बीएड पास का रिजल्ट जारी करने का सवाल है तो उसमें करीब दस हजार बीएड अभ्यर्थी डिप्लोमा धारक भी हैं। जिला का आवंटन अभी सभी को अपने ऐच्छिक जिला में देना न ही संभव और न ही आवश्यक है। अभ्यर्थियों को एक से अधिक परिणाम दिया गया ताकि डीवी के समय किसी एक में असफल होने पर दूसरी नियुक्ति से भी वंचित न हो जाए। ऐसी रिक्ति को इसी चयन प्रक्रिया प्रतीक्षा सूची से भरा जाएगा या अगली प्रक्रिया में यह राज्य सरकार के निर्णय पर निर्भर करेगा।
बिहार पर्यटन में आज हम बात करेंगे मां तारा चंडी मंदिर के बारे में। मां तारा चंडी मंदिर एक हिंदू मंदिर है जो मां शक्ति या मां दुर्गा को समर्पित है, जो भारत के बिहार के सासाराम में स्थित है। यह शक्ति पीठों में से एक है। पौराणिक किंवदंतियों के अनुसार सती की लाश की दाहिनी आंख यहाँ गिरी थी जब इसे भगवान विष्णु ने अपने सुदर्शन चक्र से काट दिया था। प्राचीन मंदिर, जिसे मूल रूप से मां सती कहा जाता है, को देवी दुर्गा मां तारा चंडी का निवास स्थान माना जाता है। kaimur पहाड़ियों सासाराम के कई अन्य आकर्षणों जैसे गुप्त महादेव मंदिर, पार्वती मंदिर प्राचीन गुफाओं तक पहुंच प्रदान करती है। मंझर कुंड और धुआं कुंड इस शहर के दो झरने हैं जो बड़ी मात्रा में बिजली पैदा करने की क्षमता रखते हैं। माना जाता है कि मां सती की दाहिनी आंख यहाँ गिरी थी, इसलिए इसका नाम तारा चंडी पड़ा। यह भी कहा जाता है कि जब गौतम बुद्ध ज्ञान प्राप्त करने के बाद यहाँ आए थे तो माँ तारा चंडी ने उन्हें कन्या के रूप में दर्शन दिए थे। फिर उन्हें सारनाथ जाने का निर्देश दिया था, जहाँ बुद्ध ने पहली बार उपदेश दिया था। बिबोस के दसवीं बारहवीं के परीक्षार्थियों को मिला यूजर आईडी और पासवर्ड। अगर आप भी उनमें से हैं जो बिहार मुक्त विद्यालय शिक्षण एवं परीक्षा बोर्ड के दसवीं या बारहवीं के परीक्षार्थी हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि इन विद्यार्थियों को यूजर आईडी व पासवर्ड दे दिया गया है, जिससे कि वे परीक्षा में शामिल हो पाएंगे और साथ ही इसकी मदद से प्रवेश पत्र डाउनलोड भी किया जा सकेगा और साथ ही रिजल्ट भी देख सकेंगे। बता दें कि अब आगे बिबोस की जितनी भी परीक्षाएं आयोजित की जाएंगी उसमें परीक्षार्थियों को यूजर आईडी और पासवर्ड दिया जाएगा। मालूम हो कि बोर्ड की ओर से यह व्यवस्था इसलिए की गई है ताकि परीक्षा में शामिल होने वाले फर्जी विद्यार्थियों को रोका जा सके। ऐसे में अब जारी किए गए इस यूजर आईडी और आधार नंबर से ही परीक्षार्थियों को ऑनलाइन ट्रैक किया जाएगा और अगर किसी छात्र की जगह पर कोई अन्य छात्र परीक्षा में शामिल होने की कोशिश करेगा तो उसे तुरंत पकड़ लिया जाएगा। नेशनल अवार्ड जीतने के बाद Pankaj Tripathi के साथ दिल्ली में एक मास्टर क्लास। फिल्म मिमी को लेकर बिहार के लाल Pankaj Tripathi के द्वारा सहायक अभिनेता का नेशनल अवार्ड जीते जाने के बाद उनका दिल्ली में थिएटर के छात्रों के साथ एक मास्टर क्लास आयोजित किया गया, जहां उन्होंने सभी के द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब देते हुए कहा कि कल्पना भी एक चीज होती है, अगर कल को किसी को मारने वाला सीन करना पड़े तो वो कैसे करोगे? मैं जिस अवस्था में हूँ मैंने उसे और बेहतर कैसे बनाऊं? हमेशा कोशिश ये होना चाहिए। मेरे जीवन में कभी असफलता आई ही नहीं, मैं सफल हुआ था। उन्होंने कहा कि जब मैं मुंबई गया तो वहां मेरी मुलाकात एक ऐसे व्यक्ति से हुई थी जो अंशकालिक अभिनय करता था और शेयर बाजार में काम करता था। हर कोई जानता है कि वह अभिनय कर सकता है क्योंकि वे इन भावनाओं से गुजरते हैं, लेकिन अभिनय प्रतिक्रिया कर रहा है। आप वास्तव में उन भावनाओं को महसूस नहीं कर रहे हैं, आप बस प्रतिक्रिया दे रहे हैं। शिक्षक भर्ती परीक्षा के रिजल्ट में हुई गलतियों को लेकर अभ्यर्थियों में नाराजगी। बिहार लोक सेवा आयोग के द्वारा बिहार शिक्षक भर्ती परीक्षा का रिजल्ट जारी कर दिया गया है, लेकिन अब इस रिजल्ट में कई गलतियों को लेकर अभ्यर्थियों के द्वारा नाराजगी व्यक्त की गई है। बता दें कि बीते दिन सैकड़ों अभ्यर्थियों के द्वारा आयोग कार्यालय पहुंच अपनी मांग रखी गई। वहीं छात्र नेता सौरभ के द्वारा अपनी सात सूत्री मांगों को लेकर आयोग को ज्ञापन सौंपा गया है। इस संबंध में छात्र नेता सौरभ का कहना है कि पचास हजार वैकेंसी के अनुरूप सीट तो रिजल्ट के समय ही कम हो गई और इसमें भी लगभग चालीस हजार नियोजित शिक्षक हैं और कई अभ्यर्थियों का तीन तीन जगह रिजल्ट जारी हो गया है। ऐसे में वैकेंसी पचास प्रतिशत भी नहीं भर पाएगी। उन्होंने कहा कि मेरा आयोग से अनुरोध है कि सेकंड मेरिट लिस्ट जारी की जाए और एक लाख बीस हजार जो रिजल्ट जारी किया गया है उतने पदों पर नियुक्ति हो। राज्य में अचानक ठंड में होगी बढ़ोतरी। बिहार में मौसम का मिजाज लगातार बदल रहा है। बदलते हालात के बीच में प्रदेश के ज्यादातर जिलों के तापमान में कमी देखने को मिल रही है। तापमान में गिरावट के कारण ठंड में बढ़ोतरी की बात कही जा रही है। ऐसे में कहा जा रहा है कि बहुत ही जल्द प्रदेश में ठंड दस्तक देने वाली है। मौसम विभाग की तरफ से जारी अपडेट के अनुसार राजधानी patna के साथ ही आसपास के जिलों में तीन से चार दिनों में तापमान में कमी देखने को मिलने वाला है। ऐसे में कहा जा रहा है कि दुर्गा पूजा के दौरान लोगों को हल्की ठंड का एहसास होने लगेगा। विभाग की तरफ से जारी अपडेट के अनुसार यह बताया जा रहा है कि इस बार मानसून की विदाई देर से हुई है, जिसके कारण हवा में नमी बनी हुई है। हालांकि प्रदेश में मौसम का मिजाज शुष्क बना रहने वाला है। इस दौरान लोगों को सुबह और शाम में हल्की ठंड का एहसास होगा। प्रदेश के अधिकांश भागों में सुबह के समय धुंध छाए रहने की संभावना है। देश के कुल एनएच में बिहार की भागीदारी चार दशमलव शून्य चार फीसदी। देश की कुल एनएच में साल दर साल बिहार की भागीदारी कम होती जा रही है। बता दें कि बिहार की भागीदारी मात्र चार दशमलव शून्य चार फीसदी है। वहीं वर्ष 2005 में देश के कुल एनएच में बिहार की भागीदारी पाँच दशमलव चार फीसदी थी। बता दें केंद्रीय सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय के अनुसार देश में अभी एक लाख बत्तीस हजार चार सौ निन्यानवे किलोमीटर एनएच है, जिसमें सबसे अधिक महाराष्ट्र में सत्रह हजार सात सौ संतावन किलोमीटर एनएच है। वहीं बिहार में मात्र पाँच हजार तीन सौ अंठावन किलोमीटर एनएच है। बता दें कि देश भर में क्षेत्रफल की दृष्टि से एनएच के मामले में बिहार की भागीदारी कम है। यह महज छप्पन दशमलव नौ किलोमीटर है। मालूम हो कि क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे अधिक एनएच एक सौ छियानवे दशमलव चार किलोमीटर एनएच दमन और दीव का है। बिहार में एनएच की चौड़ाई भी कम है, जिसमें चार सौ उनतालीस दशमलव पाँच आठ किलोमीटर एनएच एक लेन वाली तीन दशमलव सात पाँच मीटर चौड़ी है। वहीं मध्यवर्ती लेन यानी पाँच दशमलव पाँच शून्य मीटर चौड़ी सड़क पाँच सौ छियासठ दशमलव तीन नौ किलोमीटर है। दो लेन सड़क यानी सात मीटर चौड़ी एनएच एक हजार नौ सौ उनतीस दशमलव शून्य पाँच है। शीतकालीन सत्र को लेकर मुख्यमंत्री नीतीश पर बरसे विजय सिन्हा। बिहार में 6 नवंबर 2023 से विधानमंडल के शीतकालीन सत्र की शुरुआत हो रही है। ऐसे में अब इस सत्र को लेकर विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष विजय कुमार सिन्हा के द्वारा बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर हमला बोलते हुए कहा गया है कि सनातन विरोधी सरकार के द्वारा जानबूझकर हिंदू त्योहारों के समय में विधानमंडल का सत्र बुलाया गया ताकि महत्वपूर्ण मुद्दों पर सवाल ही उठाया न जा सके। उन्होंने कहा कि जनहित के मुद्दों को रोकने और सदन में नहीं उठाने देने की नीयत से सत्र को छोटा कर दिया गया है। बिहार सरकार की अब यह आदत बन गई है कि वह विधायिका को महत्वहीन और अपमानित करते रहे। सरकार को हिंदू समाज के त्योहारों और उनकी भावनाओं की कोई चिंता नहीं है। सामान्य रूप से नवंबर के अंतिम सप्ताह या दिसंबर के पहले पखवाड़े में सत्र बुलाया जाता था, लेकिन इस बार दीपावली और महापर्व छठ से पहले सत्र बुला लिया गया।
मुख्यमंत्री के बयान पर ललन सिंह की सफाई, नमो ट्रेन को लेकर कहा ये। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा बीजेपी के साथ अपनी आजीवन दोस्ती को लेकर दिए गए बयान पर सियासी गलियारों में चर्चा तेज हो गई है। वहीं अब इस पर पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह के द्वारा बयान देते हुए कहा गया है कि जो लोग मुख्यमंत्री के बयानों को गलत मायने निकाल रहे हैं उनकी नीयत खराब है, उनके देखने का नजरिया गलत है और जो उनका एजेंडा है उसी नजरिए से वह सीएम नीतीश के बयान को देख रहे हैं। उन्होंने कहा कि राजनीति करने का ये मतलब नहीं होता कि हम अलग पार्टी में हैं तो हमारी किसी दूसरी पार्टी के लोगों से दोस्ती नहीं है। हम लोग तो रोज इस बात को कहते हैं कि सुशील मोदी हम लोगों के मित्र हैं और उन्हें बीजेपी फिर से राज्यसभा का सदस्य बना दे तो उन्हें शुभकामना देते हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि हम उनकी पार्टी में जा रहे हैं। इसके साथ ही उन्होंने दिल्ली और मेरठ के बीच शुरू हुए क्षेत्रीय रैपिड ट्रांजिट सिस्टम का नामकरण नमो भारत होने पर हैरानी व्यक्त करते हुए कहा कि पूरा देश और इतिहास नमो के नाम से लिखा जा रहा है, ये संविधान में संशोधन कर देंगे, नमो संविधान के नाम से जाना जाएगा। बीजेपी का दामन थामने के बाद जदयू पर जमकर बरसे ललन पासवान। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के करीबी नेता ललन पासवान के द्वारा बीजेपी का दामन थाम पार्टी की सदस्यता ग्रहण करने के बाद नीतीश कुमार पर जमकर हमला बोला गया। उन्होंने कहा कि जेडीयू के नेताओं में काफी हद तक नाराजगी बढ़ गई है। जेडीयू नेता एक एक करके पार्टी को छोड़ रहे हैं। वहीं इस दौरान बीजेपी सांसद सुशील मोदी के द्वारा कहा गया कि राजद और जेडीयू में कोई बड़े नेता शामिल नहीं हुए, बल्कि लगातार कई नेता ने महागठबंधन को छोड़ा है। बीजेपी में लगातार बड़े नेता शामिल हो रहे हैं। उन्होंने कहा कि लोकसभा चुनाव से पहले जेडीयू को टूटने से कोई बचा नहीं सकता। जब से नीतीश कुमार ने तेजस्वी यादव को आगे करने की बात कही है, उसके बाद नेता उनके साथ रहने को तैयार नहीं है। सभी नीतीश कुमार के नेतृत्व को पसंद करते हैं, लेकिन तेजस्वी यादव के नेतृत्व को नहीं। बिहार में भाजपा के ये नेता रह रहे मंत्रियों वाले बंगले में, जेडीयू का दावा। बीते दिन जेडीयू कार्यालय में आयोजित जनसुनवाई कार्यक्रम के बाद भवन निर्माण मंत्री अशोक चौधरी के द्वारा पत्रकारों से बातचीत करते हुए यह दावा किया गया है कि भाजपा के पांच पूर्व मंत्री जो पद से हट चुके हैं, लेकिन इसके बावजूद भी वे मंत्री के रूप में आवंटित आवासों में रह रहे हैं। उन्हें मुख्यमंत्री के द्वारा रहने की अनुमति दी गई है। उन्होंने कहा कि एक साथ काम करने के दौरान व्यक्तिगत संबंध स्थापित हो जाते हैं। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की साफ समझ है कि वैचारिक और राजनीतिक मतभेदों के आधार पर व्यक्तिगत संबंध कभी प्रभावित नहीं होने चाहिए और इसका उदाहरण भाजपा के ये पांच मंत्री हैं। इसके साथ ही उन्होंने सीएम नीतीश के लिए बीजेपी का दरवाजा बंद होने पर कहा कि नीतीश कुमार के लिए किसी को भी दरवाजा बंद करने या खोलने की जरूरत नहीं है। उन्होंने कहा कि जिधर नीतीश चाहते हैं उधर रास्ता खुद बन जाता है। वे हमेशा विकास के लिए प्रयासरत हैं। लसित मलिंगा को मुंबई इंडियंस ने सौंपी अहम जिम्मेदारी। मुंबई इंडियंस ने अपने बॉलिंग कोच के रूप में श्रीलंका के पूर्व तेज गेंदबाज लसित मलिंगा को जोड़ लिया गया है। बता दें कि लसित मलिंगा को इस पद के लिए न्यूजीलैंड के पूर्व तेज गेंदबाज शेन बॉन्ड के इस्तीफा देने के बाद चुना गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इससे पहले लसित मलिंगा एमआई न्यूयॉर्क के लिए बॉलिंग कोच और एसए बीस में एमआई केपटाउन के लिए बॉलिंग कोच का काम देखते हैं। वहीं खुद को गेंदबाजी कोच नियुक्त किए जाने पर लसित मलिंगा के द्वारा कहा गया कि मुंबई इंडियंस का बॉलिंग कोच नियुक्त किया जाना मेरे लिए वास्तव में सम्मान की बात है। मैं मार्क बाउचर और रोहित के साथ मिलकर टीम में काम करने के लिए उत्सुक हूं। मैं खास रूप से गेंदबाजी यूनिट का काम देखूंगा। भारत के इतिहास में आज की तारीख है कई कारणों से दर्ज। अलाउद्दीन खिलजी ने बारह सौ छियानवे में दिल्ली की गद्दी संभाली। गुरु रामदास ने अमृतसर नगर की स्थापना पंद्रह सौ सतहत्तर में की। नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने उन्नीस सौ चौंतीस में आजाद हिंद फौज की स्थापना सिंगापुर में की। जयप्रकाश नारायण ने उन्नीस सौ चौंतीस में कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी का गठन किया। भारतीय जनसंघ की स्थापना उन्नीस सौ इक्यावन में हुई। भारत और फ्रांस ने उन्नीस सौ चौवन में पौंडीचेरी, करैकल और माहे को भारतीय गणतंत्र में शामिल करने के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किया। यह समझौता एक नवंबर से लागू हुआ। चीन और भारत की सेनाओं में उन्नीस सौ उनसठ को भिड़ंत हुई। दूरदर्शन ने उन्नीस सौ नब्बे में दोपहर को हिंदी व अंग्रेजी समाचार बुलेटिन सेवाएं आरंभ की। फिल्म निर्माता बी आर चोपड़ा को उन्नीस सौ निन्यानवे में दादा साहेब फाल्के पुरस्कार मिला। एल के आडवाणी उन्नीस सौ पंचानवे में चौथी बार निर्विरोध बीजेपी के प्रधान चुने गए। भारतीय मूल के अमेरिकी बॉबी जिंदल ने दो हज़ार सात में अमेरिका के लुसियाना प्रांत के गवर्नर पद का अपनी जीत दर्ज की। भारत व पाकिस्तान के बीच इकसठ वर्ष बाद कारवां ए तिजास दो हज़ार आठ को शुरू हुआ। साइना नेहवाल ने दो हज़ार बारह में डेनमार्क ओपन सुपर सीरीज खिताब अपने नाम कर लिया। बिहार के प्रथम मुख्यमंत्री कृष्ण सिंह का जन्म अठारह सौ सतासी में हुआ। भारतीय पुरातत्व के विद्वान काशीनाथ नारायण दीक्षित का जन्म अठारह सौ नवासी में हुआ। प्रसिद्ध हिंदी फिल्म अभिनेता शम्मी कपूर का जन्म उन्नीस सौ इकतीस में हुआ। हिंदी फिल्मों की प्रसिद्ध अभिनेत्री और नर्तकी हेलन का जन्म उन्नीस सौ उनतालीस में हुआ। भारतीय हिंदी सिनेमा के प्रसिद्ध अभिनेता अजीत का जन्म उन्नीस सौ अंठानवे में हुआ। भारतीय फिल्म निर्माता निर्देशक यश चोपड़ा का निधन दो हज़ार बारह में हुआ। वाइल्ड में आज हम बात करेंगे प्रधानमंत्री के द्वारा लिखे गए एक पत्र के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे प्रधानमंत्री के द्वारा लिखे गए एक पत्र के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने एक ट्वीट में लिखा है कि कथित तौर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा लिखा गया एक फर्जी पत्र सोशल मीडिया पर घूम रहा है। पीआईबी ने अपने ट्वीट में आगे लिखा है कि यह पत्र प्रधानमंत्री ने नहीं लिखा है। प्रधानमंत्री द्वारा लिखे गए मूल पत्र में डिजिटल हेरफेर किया गया है। इंस्टाग्राम में प्राइवेसी को लेकर नए एक्टिविटी ऑफ फीचर में मिलेगी यह सुविधा। मेटा ने इंस्टाग्राम यूजर्स की प्राइवेसी को मेंटेन करने के लिए एक्टिविटी ऑफ फीचर लॉन्च किया है, जिसके बाद अब इंस्टाग्राम यूजर्स किसी दूसरी वेबसाइट या ऐप के जरिए उनकी निजी जानकारी को लेने की प्रोसेस को ब्लॉक कर सकते हैं। आपको बता दें कि कंपनियां इस जानकारी को यूज यूजर्स की जरूरत के विज्ञापन और जानकारी देने के लिए करते हैं। ये एक तरीके से एग्रेसिव मार्केटिंग का तरीका है, जिसमें कुकीज की मदद से यूजर्स की सर्च हिस्ट्री को ट्रैक करके उनकी पसंद नापसंद का अनुमान लगाया जाता है। अभी तक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर बिना यूजर्स की जानकारी के डेटा ले लिया जाता था, लेकिन मेटा का इंस्टाग्राम के लिए रिवील किए नए एक्टिविटी ऑफ मेटा फीचर के आने के बाद इंस्टाग्राम से यूजर्स की अगर कोई जानकारी लेनी होगी तो पहले इसके लिए यूजर्स से परमिशन लेनी होगी। वहीं यूजर चाहे तो डेटा लेने वाले ऐप्स और वेबसाइट को ब्लॉक भी कर सकते हैं।
कारोबारी बाजार के आखिरी दिन शेयर बाजार गिरावट के साथ हुआ बंद। बीते दिन यानी कि कारोबारी बाजार के आखिरी दिन भारतीय शेयर बाजार गिरावट के साथ बंद हुआ। बता दें कि सेंसेक्स जहां 231 अंक लुढ़क गया तो वहीं निफ्टी फिसलकर 19,550 पर बंद हुई। ऐसे में बीते दिन शेयर बाजार में निवेशकों के करीब 2 लाख करोड़ रुपए डूब गए। बता बता दें कि बीते दिन सेंसेक्स के जो पांच शेयर सबसे ज्यादा चढ़े हैं उनमें Tata Motors, IndusInd Bank, Tata Consultancy Services, NTPC और नेस्ले इंडिया के नाम शामिल है। वहीं जिन पांच शेयरों में सबसे ज्यादा गिरावट देखी गई है उनमें ITC, Tata Steel, Hindustan Unilever, Bharatiya State Bank और जेएसडब्ल्यू स्टील के नाम शामिल है। बता दें कि बीते दिन बीएसई में लिस्टेड कंपनियों का कुल मार्केट कैपिटलाइजेशन घटकर तीन सौ अठारह दशमलव नौ शून्य लाख करोड़ पर आ गया, तो वहीं बीएसई में लिस्टेड कंपनियों का मार्केट कैप करीब दो दशमलव शून्य छह लाख करोड़ रुपए घटा है। बाढ़ से बचने में सफल रहा उत्तर बिहार, मंत्री ने की तारीफ। बाढ़ के समय में बेहतर काम के लिए जल संसाधन मंत्री संजय झा द्वारा विभाग की तारीफ की गई है। उन्होंने कहा है कि तत्परता से किए जा रहे कार्यों तथा मानसून सीजन में चौबीसों घंटे हाई अलर्ट का ही सुपरिणाम है कि इस साल अगस्त माह में कोसी नदी में जल स्राव का पिछले तैंतीस वर्षों का रिकॉर्ड टूटने के बाद भी हम उत्तर बिहार को बाढ़ की तबाही से बचाने में सफल रहे। बता दें कि मामले को लेकर मंत्री द्वारा ट्वीट करते हुए बताया गया कि इस वर्ष चौदह अगस्त की सुबह कोसी बराज से रिकॉर्ड चार लाख बासठ हजार तीन सौ पैंतालीस क्यूसेक और गंडक बराज से भी तीन लाख क्यूसेक से ज्यादा जलस्राव होने के बावजूद कहीं कोई तटबंध नहीं टूटा, न ही कोई तबाही हुई। बाढ़ से सुरक्षा के लिए बिहार सरकार अपने स्तर से सभी जरूरी कदम उठा रही है। जल संसाधन विभाग द्वारा वर्ष 2017 से 2022 के बीच पिछले पांच वर्षों में बाढ़ रोधी एवं बाढ़ सुरक्षात्मक कार्यों पर कुल आठ हजार पाँच सौ इकसठ दशमलव छह दो करोड़ रुपए खर्च किए गए हैं। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल और उससे जुड़े जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, बिहार पुलिस, दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, करंट अफेयर्स और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांचों सवाल में आपने कितना सही उत्तर दिया, कृपया करके यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारा पहला सवाल है, हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा ग्लोबल मैरीटाइम इंडिया समिट 2023 का उद्घाटन किया है? Option A Hyderabad, option B Goa, option C Nagpur, option D Mumbai. इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी मुंबई। अगला सवाल, हाल ही में भारत और किस देश ने नई दिल्ली में दो प्लस दो वार्ता आयोजित की है? Option A Britain, option B Germany, option C Japan, option D Australia. इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए ब्रिटेन। अगला सवाल, बिहार की ऊंचाई कितनी है? ऑप्शन ए एक सौ तिरपन फीट, ऑप्शन बी एक सौ पचपन फीट, ऑप्शन सी एक सौ पैंसठ फीट, ऑप्शन डी एक सौ इकसठ फीट।
इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी एक सौ इकसठ फीट। अगला सवाल, आर्यभट्ट का संबंध निम्नलिखित में किस नगर से रहा? Option A Pataliputra, option B Bhagalpur, option C Nalanda, option D Gaya. इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए पाटलिपुत्र। अगला सवाल, चीनी यात्री इत्सिंग ने बिहार का भ्रमण कब किया था? ऑप्शन ए 603 ईस्वी, ऑप्शन बी 633 ईस्वी, ऑप्शन सी 673 ईस्वी, ऑप्शन डी छह सौ सतासी ईस्वी। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी छह सौ सतासी ईस्वी। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है श्वेता रॉय, अर्जुन सिंह, उमेश ऋषिदेव, विवेक मिश्रा, विकास दास, पंचम वर्मा, नन्नू गोलू कुमार, पवन सिंह, अतीक खान, मोहम्मद फहीम, कोनर शर्मा, सदुल्लाह पलवी, अनवर करीम खान, मंटू कुमार, मोहम्मद सकीर हुसैन, सुनीता गुप्ता। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, दुर्गा पूजा के अवसर पर आपके क्षेत्र में सबसे अच्छी मां दुर्गा की मूर्ति किस स्थान पर स्थापित होती है? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार की तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हो तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।